नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। कश्मीर में आर्टिकल 370 को हटाने पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर चीन ने कहा है कि वो भारत के फैसले को स्वीकार नहीं करता है। चीन के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता माओनिंग ने कहा, इस फैसले का बीजिंग पर कोई फर्क नहीं पड़ता। भारत चीन बॉर्डर का पश्चिमी हिस्सा हमेशा से चीन का रहा है। चीन ने आगे कहा, हमने कभी भी भारत के एक तरफा और अवैध तौर पर स्थापित केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख को मान्यता नहीं दी है। भारत के सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ये सच्चाई नहीं बदल सकती कि सीमा का पश्चिमी हिस्सा चीन का है। इससे पहले मंगलवार को चीन माओनिंग ने कश्मीर मामले पर कहा था, भारत और पाकिस्तान के बीच लंबे समय से विवाद चल रहा है। इसे शांतिपूर्ण तरीके से यूएनएससी के प्रस्तावों के तहत सुलझाना जरूरी है। चीन ने कहा, दोनों पक्षों को बातचीत और चर्चा के जरिए मसले को सुलझाना चाहिए ताकि क्षेत्र में शांति और स्थिरता बनाई जा सके। भारत सरकार ने 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया था। साथ ही राज्य को दो हिस्सों, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बांट दिया गया था। तब चीन ने कहा था कि जम्मू कश्मीर पर भारत का फैसला चीन को स्वीकार नहीं है और वो लद्दाख को अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाने के खिलाफ है। रिपोर्ट्स के मुताबिक आर्टिकल 370 हटने के बाद चीन ने अपने सहयोगी पाकिस्तान की तरफ से औपचारिक रूप से आपातकालीन बैठक बुलाने के बाद यूएनएससी में इस मुद्दे पर बंद दरवाजे के पीछे चर्चा करने को कहा था। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।